कुछ तो चामक रहा है अरे कहा? वो रहा अरे अच्छी आवाज इम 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 चोटा नटकड ये है गंडी अरे बोध अच्छी आवाज है इसे मैं गेले में डालूँगा चोटा नटकड नहीं उसे जल्दी फेंग दू मैं नहीं फेंगूँगा मुझे ये चाहिए चोटा नटकड नहीं ये खतरा है गतरा? क्या गतरा? बहुत पहले इसे ही एक गंडी मुझे जेंगल से मिली हो, क्या-क्या हंगावा मचाया था उसने पता है क्या मुझे बत? वो क्या है? ये तो मास्ते बहुत परिया अरे ये क्या है? अरे मुझे बिली या ये क्या चीज़े? इसका नाम क्या है? नाम सब उझे नहीं पता इसकी आवा सुनने में बहुत बढ़िया है ये है गंडी ये तुझे कहां से मिली? वो गुलाब के पेड़ के पास से इसे मैं गले में बांध लूँगी चलते वत आवा सुनने बड़ा मसा आता है अचा है अचा है नहीं बेटा ये गले में लटका ओंगे तो कत्रा होगा खत्रा? क्या खत्रा? ये अच्छे मसाख है हो! मैं कबसे आया हूँ? एक बंदर को अब तक नहीं मिला एक बंदर मिल जाता तो सरकस वालों को दे सकता था हम मुझे देखते ही डर से ये सारे बंदरों बाग जाता है अरे रुक बहाँ पे रुक जा तुझे मैं चोड़ूंगा नहीं अरे रुक बहाँ पे वो दिख नहीं रहा है इतने जल्दी वो कहा गया? गाले में घंडी है अच्छा हुआ वो इसके अंदर ही है अईसे उसे पकट लिया अरे हमारी नना बंदर को शिगारी ने पकट लिया इसे अब भी ही शहर पहुंचाना है इसे यहां रखते है ताला में जाकर जरा नहा के आता हूं जल्दी खोलो ना शिगारी आने के भेले जल्दी खोलो ना हो चलो तुम बच कया बच्चो यह गंडी चाहिए क्या गले में लटखाने के लिए नहीं नहीं और मुश्किला में मैं पटना नहीं चाहता चुप रहो वो क्या है केकडे आज हम चीटियों के बारे में पढ़ेंगे चीटियों मुख्य रियोब से तीन प्रगार के होते है एक बड़ी लाल चीटी दूसरी खाली चीटी और तीसरी चोटी लाल चीटी कौन-कौन से है बड़ी लाल चीटी खाली चीटी और चोटी लाल चीटी